हेलो नमस्कार दोस्तों, खबरी बॉस के ब्रेकिंग न्यूज की दुनिया में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे देश दुनिया की तमाम बड़ी ताज़ा खबरों की सुर्खियां। तो दोस्तों आपसे अनुरोध है कि इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को वीडियो शेयर करें। और दोस्तों शुरू करते हैं पहली बड़ी खबर है दोस्तों, मोदी का बड़ा फैसला, पूर्व पीएम के परिवार को नहीं मिलेगी एसपीजी सुरक्षा, कानून में होगा संशोधन। जी हाँ दोस्तों, अब भविष्य में किसी पूर्व प्रधानमंत्री के परिवार को एसपीजी की सुरक्षा नहीं मिलेगी। सरकार इसके लिए पुख्ता इंतजाम करने जा रही है। इस सिलसिले में संसद के चालू सत्र के दौरान ही अगले हफ्ते एसपीजी कानून में संशोधन का विधेयक पेश किया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक पहले ही इन संशोधनों को हरी झंडी दे चुकी है। फिलहाल सिर्फ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ही एसपीजी सुरक्षा मिली हुई है। ध्यान देने की बात यह है, दो हफ्ते पहले ही सरकार ने सोनिया गांधी, rahul gandhi और प्रियंका गांधी को उन्नीस सौ इक्यानवे से मिल रही एसपीजी सुरक्षा हटा ली थी और उसकी जगह सीआरपीएफ की जेड प्लस सुरक्षा दी गई है। कांग्रेस लगातार सरकार के इस फैसले का विरोध कर रही है और इसे राजनीति से प्रेरित बता रही है। शुक्रवार को संसदीय कार्य राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने लोकसभा को बताया है कि एसपीजी कानून में संशोधन से संबंधित विधेयक अगले हफ्ते की सदन की कार्यवाही की सूची में शामिल किया गया है। इसमें पूर्व प्रधानमंत्री के परिवार के सदस्यों को एसपीजी सुरक्षा देने के प्रावधान को हटा दिया जाएगा। सूत्रों के अनुसार एसपीजी कानून के तहत पूर्व प्रधानमंत्री को पद छोड़ने के एक के एक साल बाद यह फिर, फिर खतरे के आकलन के आधार पर एसपीजी सुरक्षा देने के प्रावधान में परिवर्तन नहीं किया जाएगा। एसपीजी कानून में संशोधन का फैसला सोनिया गांधी, rahul gandhi और प्रियंका गांधी की एसपीजी सुरक्षा हटाने के तत्काल बाद आया है। उस समय सरकार की ओर से साफ किया गया था कि पिछले महीने सोनिया गांधी, rahul gandhi और प्रियंका गांधी पर खतरे का सालाना आकलन किया गया था, जिसमें सुरक्षा एजेंसियों ने पाया कि इन तीनों पर खतरे की आशंका अपेक्षाकृत कम हुई है और उनकी सुरक्षा एसपीजी के बजाय किसी दूसरी एजेंसी को दी जा सकती है। इसी के आधार पर गृह मंत्रालय ने इन तीनों को एसपीजी की जगह सीआरपीएफ की जेड प्लस सिक्योरिटी उपलब्ध कराने का फैसला किया गया है। खबर है दोस्तों, दमन दीव और दादरा नगर हवेली का होगा विलय, मोदी सरकार अगले हफ्ते संसद में लाएगी बिल। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मेघवाल ने लोकसभा में बताया है कि सरकार दो केंद्र शासित प्रदेशों दमन व दीव और दादरा नगर हवेली का विलय कर उन्हें एक केंद्र शासित प्रदेश में बदल देगी। सरकार इस संबंध में अगले हफ्ते संसद में एक बिल पेश करेगी। सरकार ने शुक्रवार को इस कदम की जानकारी तब दी है जब तीन महीने पहले पाँच अगस्त को जम्मू और कश्मीर को हिस्सों में बांटकर दो केंद्र शासित प्रदेशों में तब्दील कर दिया गया था। मेघवाल ने कहा कि दादरा व नगर हवेली और दमन व दीव केंद्र शासित प्रदेशों का विलय, विलय विधेयक 2019 अब सरकार के अगले हफ्ते के कामकाज का हिस्सा है।
अधिकारियों का कहना है कि गुजरात के करीब पश्चिमी तट पर स्थित इन दोनों केंद्र शासित प्रदेशों का विलय बेहतर प्रशासन और विभिन्न कार्यों के दोहराव से बचने के लिए किया जाएगा। अब तक दोनों केंद्र शासित प्रदेशों के अलग बजट और अलग सचिवालय रहे हैं, जबकि इनके बीच की दूरी महज 35 किलोमीटर है। दादरा और नगर हवेली में सिर्फ एक जिला है, जबकि दमन और दीव में दो जिले हैं। विलय के बाद इस केंद्र शासित प्रदेश को दादरा नगर हवेली, दमन और दीव के नाम से जाना जाएगा। इसका मुख्यालय दमन और दीव हो सकता है। जम्मू कश्मीर और लद्दाख को दो केंद्र शासित प्रदेश घोषित करने के बाद से देश में मौजूदा समय में नौ केंद्र शासित प्रदेश हैं, लेकिन अब दमन व दीव और दादरा व नगर हवेली के विलय से केंद्र शासित प्रदेशों की कुल तादाद आठ ही रह जाएगी। दोस्तों, चुनावी बॉन्ड को औपचारिक भ्रष्टाचार का स्रोत बताते हुए कांग्रेस समेत तमाम विपक्षी दलों ने संसद में हंगामा किया। भारतीय जनता पार्टी ने इसका पलटवार करते हुए कहा है कि विपक्षी दल इसे बेवजह का मुद्दा न बना रहे हैं। चुनावी फंडिंग को पारदर्शी बनाने के मकसद से लाए गए चुनावी बॉन्ड पर पेश है एक नज़र। केंद्र सरकार ने देश के राजनीतिक दलों के चुनावी चंदे को पारदर्शी बनाने के लिए वित्त वर्ष 2017-18 के बजट में चुनावी बॉन्ड शुरू करने का ऐलान किया था। चुनावी बॉन्ड का इस्तेमाल व्यक्तियों, संस्थाओं और भारतीय और विदेशी कंपनियों द्वारा राजनीतिक दलों को चंदा देने के लिए किया जाता है। नकद चंदे के रूप में 2000 से बड़ी रकम नहीं ली जा सकती है। सरकार की दलील है कि चूँकि बॉन्ड पर दानदाता दानदाता का नाम नहीं होता है और पार्टी को भी दानदाता का नाम नहीं पता होता है, सिर्फ बैंक जानता है कि किसने किसको यह चंदा दिया है। इसका मूल मंतव्य है कि पार्टी अपनी बैलेंस शीट में चंदे की रकम को बिना दानदाता के नाम के जाहिर कर सके। एक हज़ार, दस हज़ार, एक लाख, दस लाख और एक करोड़ रुपए की कीमत में उपलब्ध इन बॉन्डों को जनप्रतिनिधित्व कानून उन्नीस सौ इक्यावन की धारा उनतीस ए के तहत पंजीकृत वे राजनीतिक पार्टियाँ ही भुना सकती हैं जो पिछले आम चुनाव या विधानसभा चुनाव में कम से कम एक फीसदी वोट हासिल की है। चुनाव आयोग द्वारा सत्यापित बैंक खाते में ही इस धन को जमा किया जा सकता है। एक आरटीआई के हवाले से एक रिपोर्ट में कहा गया है कि प्रधानमंत्री कार्यालय यानी पीएमओ ने वित्त मंत्रालय को दो मौके पर राज्य विधानसभा चुनावों के लिए समय से पहले बिक्री को मंजूरी देने के लिए विशेष विंडो खोलने को कहा है, जबकि नियम के मुताबिक बॉन्ड की बिक्री के लिए एक विशिष्ट विशिष्ट वार्षिक अवधि निर्धारित है। भाजपा को मिला सबसे ज़्यादा बॉन्ड 2017-18 में सबसे ज़्यादा 222 करोड़ रुपए यानी पंचानवे फीसदी के बॉन्ड भारतीय जनता पार्टी को मिले। एक अन्य आरटीआई के जवाब से पता चलता है कि भारतीय रिजर्व बैंक और चुनाव आयोग ने इस योजना पर आपत्तियाँ जताई थी, लेकिन सरकार द्वारा इसे खारिज कर दिया गया था। rbi ने 30 जनवरी 2017 को लिखे एक पत्र में कहा था कि यह योजना पारदर्शी नहीं है, मनी लॉन्ड्रिंग बिल को कमजोर करती है और वैश्विक प्रथाओं के खिलाफ है। इससे केंद्रीय बैंकिंग कानून के मूलभूत सिद्धांतों पर ही खतरा उत्पन्न हो जाएगा। चुनाव आयोग ने दानदाताओं के नामों को उजागर न करने और घाटे में चल रही कंपनियों, जो केवल शेल कंपनियों के स्थापित होने की संभावनाएँ खोलती है, को बॉन्ड खरीदने की अनुमति देने को लेकर चिंता जताई थी। बड़ी खबर है दोस्तों, जोजिला दर्रे में फंसे 350 लोगों को सेना ने बचाया।
माइनस सात डिग्री तापमान में चला है अभियान। जी हाँ दोस्तों, समुद्र तल से करीब 11,500 फुट की ऊंचाई पर स्थित श्रीनगर लेह राष्ट्रीय राजमार्ग पर जोजिला दर्रे में गुरुवार रात हिमपात के कारण फंसे लगभग 350 लोगों को सेना ने समय रहते बचा लिया। इनमें पर्यटकों के साथ लेह श्रीनगर करगिल के नागरिक और चार दर्जन के करीब ट्रक चालक हैं। सोनमर्ग स्थित सैन्य शिविर में लाकर इन्हें जरूरी चिकित्सा उपलब्ध कराई गई। चार से चौंतीस किलोमीटर लंबे श्रीनगर लेह राष्ट्रीय राजमार्ग पर स्थित जोजिला दर्रा लद्दाख लद्दाख का प्रवेश द्वार कहलाता है। रक्षा मंत्रालय के प्रवक्ता कर्नल राजेश कालिया ने बताया कि बचाव कार्य पूरी रात चला। इसमें नागरिक प्रशासन, पुलिस और ग्रेप के अधिकारियों ने उल्लेखनीय सहयोग किया। उन्होंने बताया कि सोनमर्ग, बालटाल, नीलग्रथ और उसके साथ सटे इलाके में गत रोज हिमपात शुरू हो गया था। सोनमर्ग से जोजिला की तरफ जा रहे कई वाहन बर्फ में फंस गए। इसमें कई जगह ट्रैफिक जाम हो गया और बड़ी संख्या में लोग फंस गए। माइनस सात डिग्री सेल्सियस तापमान के कारण वहां फंसे लोगों की जान पर बनाई। नागरिक प्रशासन के साथ मिलकर सेना के जवानों ने इस इन लोगों को बचाने के लिए राहत अभियान शुरू किया। करीब 250 ट्रकों व अन्य वाहनों में फंसे लोगों जिनकी में जिनमें अधिकांश महिलाएं और बच्चे थे, सभी को सुरक्षित नीचे सोनमर्ग स्थित कैंप में लाया गया। कैंप में सभी लोगों को कंबल व अन्य गर्म कपड़े दिए गए। भोजन और ठहरने का प्रबंध किया गया। ठंड के कारण बीमार पड़े लोगों को चिकित्सा सुविधा भी उपलब्ध कराई गई। अगली बड़ी खबर है दोस्तों, झारखंड में बड़ा नक्सली हमला, चार पुलिसकर्मी शहीद। विधानसभा चुनाव की तैयारी में बस व्यस्त झारखंड के लातेहार जिले में शुक्रवार रात को बड़ा नक्सली हमला हो गया। अचानक हुए इस नक्सली हमले में एक सब इंस्पेक्टर समेत चार पुलिसकर्मी शहीद हो गए। झारखंड पुलिस के एक अधिकारी के मुताबिक शुक्रवार को राज्य में यह नक्सली हमला लोहरदगा और लातेहार की सीमा के करीब चंदवा थाना क्षेत्र में हुआ। करीब रात करीब साढ़े आठ बजे नक्सलियों ने यह हमला उस वक्त किया जब हाईवे पेट्रोल का हाईवे पेट्रोल का वाहन गश्त लगा रहा था। अधिकारी ने आगे बताया कि गश्त के दौरान अचानक पहले से घात लगाए बैठे नक्सलियों ने पुलिस कर्मियों पर अंधाधुंध फायरिंग करनी शुरू कर दी। इससे पहले पुलिसकर्मी कुछ समझ पाते नक्सली हमले को अंजाम देकर निकल गए। अचानक हुए इस हमले में चार पुलिसकर्मी शहीद हो गए। शहीद पुलिसकर्मियों में सुकिया उरांव नाम के एक सब इंस्पेक्टर का भी नाम बताया जा रहा है। गौरतलब है कि बीते जून में इसी प्रदेश के सरायकेला खरसावां में भी नक्सलियों ने एक बड़ा हमला किया था। इस हमले में पांच पुलिसकर्मी शहीद हो गए थे। उस दौरान कुकड़ साप्ताहिक बाजार में गश्ती कर रहे पुलिसकर्मियों पर नक्सलियों ने अचानक हमला बोल दिया था, जिसमें पांच पुलिस वालों की जान चली गई थी। शुक्रवार को नक्सलियों ने यह हमला उस वक्त किया है जब राज्य में विधानसभा चुनाव की तैयारियां चल रही हैं और शासन प्रशासन में जुटा हुआ है। दोस्तों, खबर है केंद्र सरकार का ऐलान, एक दिसंबर तक मुफ्त मिलेगा फास्टैग, कैशलेस होंगे सभी टोल प्लाजा। डिजिटल इंडिया और मनी वॉलेट्स के एक क्रम में सरकार ने एक अहम अन्य फैसला उठाया है। अब से देश भर के टोल प्लाजा कैशलेस होने वाले हैं। एक दिसंबर के बाद बिना फास्टैग के कोई भी चालक टोल पार नहीं कर पाएगा। इसलिए अब फास्टैग खरीदना बेहद ज़रूरी है। यहाँ तक कि सरकार ने भी इससे जुड़ा एक बड़ा ऐलान किया है। दरअसल फास्टैग को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार ने इस फ्री में वितरित करने की योजना बनाई है। इसके तहत आगामी एक दिसंबर तक कोई भी वाहन चालक इस मुफ्त में, इसे मुफ्त में खरीद सकता है। इसके बारे में गुरुवार को खुद केंद्रीय सड़क परिवहन व राजमार्ग राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने घोषणा की है। गडकरी ने बताया कि आगामी एक दिसंबर से पूरे देश भर के नेशनल हाईवे पर मौजूद टोल प्लाजा पर कैश से टोल का भुगतान करने की सुविधा खत्म की जा रही है। टोल सिर्फ फास्टैग की मदद से ही चुकाया जा सकेगा। केंद्रीय मंत्री ने बताया कि इस नए प्रणाली के संबंधित एनएचएआई ने अपनी सभी तैयारियां पूरी कर ली हैं। इन्होंने बताया कि एनएचएआई नेटवर्क के अंतर्गत आने वाले कुल पाँच सौ सतासी टोल प्लाजा में से कुछ को छोड़कर सभी बाकी सभी को 30 नवंबर तक फास्टैग से लैस कर दिया जाएगा। दरअसल 17 टोल प्लाजा अभी भी निर्माणाधीन है। वहां फास्टैग से टोल वसूलने के लिए इलेक्ट्रॉनिक सुविधा अभी तक नहीं लग पाई है।